अपने देश के हजारों गाउं से अब पारंपारिक चुलों की जगए गैस का इस्तमाल हो रहा हैं। चाहे वग्रामिन इलाका हो या शहरी इलाका आज भी करोडों व्रुक्षों की बली दे रहे हैं। अंतिम संसकार के लिए लकडी के बजाय जिसे किसान आम तोर पर अनुपयोगी समझ कर जला देते हैं। ऐसे एग्रिकल्चर वेस्ट से बने बायोमास ब्रिकेट्स का इस्तमाल किया जाता है। जिसे इस NGO ने मोक्ष काष्ट ये समर्पक नाम दिया है। नागपुर महानगरपालिका के दस दहन घाटों में से आमबा जरी तथा सहकार नगर घाट पर इस पाइलेट प्रोजेक्ट की शुरुवात की गई। आज कई बड़े कारखानों में कोईले की जगह है। इन ब्रिकेट्स का ही इस्तमाल हो रहा है। इस इंडस्ट्री के कारण एक और किसानों को आयका एक नया स्त्रूत प्राप्थ हुआ है। तो दूसरी और ग्रामिन इलाकों में हाजारों युवाओं को रोजगार मिला है इसमें खास करके स्वयबिन वेस्ट, इसमें कॉटन स्टॉक, सौर डस्ट और बगास यूज होता है। यह कोल का सब्स्टिटूट है। इसे बॉइलर में इंदन के रूप में चलाया जाता है। हमारे देश में हर साल लाखो टन एग्रोवेस्ट जनरेट होता है। यह एग्रोवेस्ट से अगर हम बिकेट बनाते हैं तो इससे किसानों को फायदा मिलेगा और परियावरंका जो समतोल है उसको आपन कायम रख सकते है। बायोमास ब्रिकेट के कई फायदे हैं और एक बात जो ब्रिकेट को लकडी से बहतर साबित करती है वो है नमी। जहां सुकी लकडी में भी लगबग 20 प्रतिशत नमी होती है वहीं ब्रिकेट में ये नमी केवल 3-5 प्रतिशत होती है। इतना ही नहीं लकडी और कोईले से प्रतिशन राख का प्रतिशत आधी अनेक माब दंडो पर की गई तुलना में ये ब्रिकेट्स श्रेष्ट साबित हुए है। पुर नगरी के जितने शेहर वासियों है उन्होंने इस उपक्रम में अच्छा साथ दिया है। ये भारत का पहला प्रयोग है। मुझे कुशी हो रही है कि अन्य शेहरों ने भी इसका फाइदा उठाना शुरू किया है जैसे मुंबई हो, यवतमाल हो, अकुला हो और इससे हम कई ज्यादा बुक्षों का जतन कर पाएंगे। यही एक अच्छी उपलब्धी इस उपक्रम से रहेगी। जो पेड लगाने की और जिंदा रखने की हमारी कोशिश है। उसमें हमें बहुत अच्छी मदद मिल रही है। इसलिए मैं नापकूर के नागरिकों को भी धन्यवाद देता हूँ कि उन्हने कोशिश में हमारे साथ में हो रहे है। इसलिए हमने ये कर पाएंगे। कि जैसे कि मेरे परिवार में मेरी मामी जी और मेरी माता जी उनकी मृत्ती हो गए थी और हमने मोक्ष काश्टका इस्तमाल करके उनका दहन विदी करने का निरणे लिया। ये सिरुफ वातावरन के लिए नहीं बखी राष्टन निर्मान के कार्य के लिए भी एक अच्छी पहल है सभी से सभी से बिनती है वोक्ष काश्टका जरूर जरूर इस्तमाल करें